Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे channel पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम Sitting Arrangement और Puzzle का कौन सा पार्ट पढ़ेंगे? तीसरा पार्ट, ठीक है। पहले में मैंने क्या पढ़ाया था? इनसाइड वाले क्वेश्चन करवाए थे, ठीक है, सेंटर की तरफ वाले। दूसरे में हमने क्या पढ़ा था? आउटसाइड वाला पढ़ा था, ठीक है। आज हम क्या पढ़ेंगे? इनसाइड और आउटसाइड का मिक्सचर वाला क्वेश्चन को हम कर लेंगे, ठीक है। ये हो गया, हो जाएगा फिर हमारा सर्कल वाला कंप्लीट, ठीक है। Sitting Arrangement सर्कल वाले कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं बिना किसी देरी के। ये रहा क्वेश्चन HINDI पे, ठीक है। HINDI पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम चलेंगे इंग्लिश की तरफ, उसको हम पढ़ के HINDI में मैं आप लोग को समझाऊंगी और सॉल्व करना सिखाऊंगी, ठीक है। अब चलते हैं इंग्लिश की तरफ। ये रहा इंग्लिश पे, ठीक है। क्या लिखा हुआ है? एट फ्रेंड्स हैं, कौन कौन से हैं? J K L M N O P Q, ठीक है। आठ लोग हैं। Are sitting in a circle table, ठीक है। एक सर्कल पे क्या हुआ है? सर्कल टेबल पे इन लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। Four of them are facing inside, उनमें से चार क्या है? इनसाइड देख रहे हैं और चार क्या है? आउटसाइड देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे बता दिया है कि टोटल आठ में से चार आपको इनसाइड मिलेगा और चार आउटसाइड मिलेगा, ठीक है। और क्या बोल रहा है? इनसे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है क्या? क्या इन्फॉर्मेशन दे सकता है इनसे रिलेटेड? एक तो दे रहेगा कि इनसाइड जो है वो इनसाइड का नेबर नहीं है और एक दे देगा जो आउटसाइड है वो आउटसाइड का नेबर नहीं है, ठीक है। इस टाइप का कुछ इन्फॉर्मेशन ये दे सकता है, ठीक है। यहाँ पे कुछ दिया है क्या? नहीं दिया है, सिर्फ इतना बता दिया है कि चार इनसाइड है और चार आउटसाइड है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है वो? M is not neighbour of K. तो अब मैं यहाँ से अपना क्वेश्चन स्टार्ट कर सकती हूँ क्या बनाना? नहीं, क्यों? क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? क्योंकि M is not neighbour of K, बस इतना ही बोल रहा है कि एम क्या है? के का नेबर नहीं है, ठीक है। लेफ्ट पे है, राइट पे है, पता है क्या? नहीं। सबसे ज़रूरी इन्फॉर्मेशन इस टाइप की इनसाइड और आउटसाइड के क्वेश्चन को बनाने के लिए हमें इनका फेस पता होना चाहिए, ठीक है। नॉर्मल जब हम इनसाइड बनाते हैं या आउटसाइड बनाते हैं अलग अलग, ठीक है, या फिर हम इनसाइड बनाएं या फिर हम आउटसाइड बनाएं, तो हमें क्या देखना रहता है कि लेफ्ट राइट पता हो हमें, ठीक है। पर जब भी हम फेस वाला देखेंगे, मतलब मिक्सचर वाला देखेंगे इनसाइड और आउटसाइड, तो हमें उनका फेस पता होना ज़रूरी है, ठीक है, कि वो सेंटर की तरफ देख रहा है या आउटसाइड की तरफ। और अगर पूरे क्वेश्चन में ना सेंटर दिया रहे ना आउटसाइड दिया रहे, तब हम क्या करेंगे?
हमें दो डायग्राम बना के चलना पड़ता है, ठीक है। क्या समझ में आया? जब भी हम इन साइड देखेंगे या फिर आउटसाइड तो हम सबसे पहले क्या चेक करते हैं, लेफ्ट राइट जहाँ पे दिया होगा हम वहाँ से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। और जब इन दोनों का मिक्सचर वाला पढ़ते हैं तो हम क्या देखेंगे, सबसे पहले सेंटर की तरफ फेस है कि आउटसाइड की तरफ फेस है, ठीक है। सेंटर आउटसाइड पता चल जाएगा, तब फिर हम लेफ्ट और राइट चेक करते हैं, ठीक है। और अगर पूरे जो क्वेश्चन लिखा रहता है Sitting Arrangement का Puzzle का, उसमें अगर सेंटर और आउटसाइड दिया ही ना हो, मतलब पता ना हो, खाली लेफ्ट राइट दिया हो, किसका फेस सेंटर की तरफ है किसका फेस आउटसाइड की तरफ है ये ना पता हो, तो हम क्या करते हैं, दो ठो डायग्राम बना के चलेंगे, उससे जुड़ी इन्फॉर्मेशन को एक हम आउटसाइड की तरफ लेके चलते हैं, एक इनसाइड की तरफ लेके चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक का समझ में आया क्या लिखा हुआ था, एम क्या है, नेबर नहीं है किसका, के का, ठीक है। यहाँ तक का समझ में आया, एम के का पड़ोसी नहीं है। अब आगे बोल रहा है P sit second left of J, ठीक है। क्या बोल रहा है, पी क्या है, जे की दूसरे बाएं पे है, ठीक है। पी सेकेंड लेफ्ट है जे की। अब मैं बना सकती हूँ क्या, नहीं, क्योंकि सेंटर है कि आउटसाइड है हमें पता है क्या, नहीं, ठीक है। तो हम ये नहीं बनाएंगे अभी। और क्या बोल रहा है आगे, K sit third right of Q, ठीक है। के कहाँ है, तीसरे दाएं तरफ है क्यू के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, O is neighbour of M, O क्या है, नेबर है किसका, एम का, ठीक है भैया। यहाँ तक का समझ में आ गया। अब आगे क्या बोल रहा है, L is neighbour of P, L भी पड़ोसी है किसका, पी का, ठीक है। और क्या बोल रहा है, L is neighbour of P. अब क्या हो गया, एन फेसेस आउटसाइड। अब मुझे एक जन का पता चल चुका है, ठीक है, किसका, एन का। एन कहाँ देख रहा है, आउटसाइड, ठीक है। एन कहाँ देख रहा है, आउटसाइड। और क्या बोल रहा है, both the neighbours of N face the centre. N के नेबर कहाँ देख रहे हैं, एन के जो नेबर है वो कहाँ देख रहे हैं, इनसाइड, ठीक है। इतना पता चल गया, मैंने इस इंफॉर्मेशन को लिख ली ताकि मुझे बार बार क्वेश्चन की तरफ देखना ना पड़े, ठीक है। इतना समझ में आया। अब क्या बोल रहा है, K sits third to the left of N. अब मैं यहाँ से बना सकती हूँ क्या, के क्या है, थर्ड लेफ्ट है एन के। यहाँ से स्टार्ट कर सकती हूँ क्या, बिल्कुल कर सकती हूँ, क्योंकि एन का मुझे पता है कि एन आउटसाइड देख रहा है और एन के थर्ड लेफ्ट पे के है, मतलब हम यहाँ से क्वेश्चन बनाना हमारा स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक डायग्राम बना लेते हैं ऐसे, ठीक है। और क्या बोल रहा है इस पर, एन आउटसाइड है तो मैंने एन को लिख लिया ऊपर पे, ठीक है। ये एन ऊपर पे है, ये देख रहा है बाहर की तरफ, ठीक है। मैंने केंद्र था, ये केंद्र से मैंने बाहर की तरफ उसको लिख दिया है, ठीक है। और क्या बोल रहा था, N K sit third left of N. अब जब एन यहाँ से बाहर की ओर देख रहा है तो इसके थर्ड लेफ्ट पे क्या आ जाएगा, एन के थर्ड लेफ्ट पे कौन आ जाएगा, ये एन है, ठीक है। एन के थर्ड लेफ्ट पे मैं क्या लिख दूंगी, एन के थर्ड लेफ्ट पे के है, ठीक है। एन के थर्ड लेफ्ट पे के है। और क्या था, Q sit second right of N भी था, ठीक है। एन के सेकंड राइट पे कौन है, क्यू है, ठीक है। यहाँ तक का समझ आया, एन फेस is outside, N का फेस आउटसाइड है और एन के नेबर सेंटर की तरफ देख रहे हैं, इन साइड तरफ, ठीक है। अब बोल दिया Q sit second right of N, N के दूसरे दाएँ तरफ कौन है, क्यू है। तो अब मैं स्टार्ट कर सकती हूँ क्योंकि मुझे पता है एन बाहर की ओर देख रहा है और एन का राइट साइड कौन सा आ जाएगा, इधर आ जाएगा, ठीक है। तो एन के दूसरे नंबर पर कौन आ जाएगा, क्यू। तो मैंने यहाँ पे लिख लिया एन के दूसरे नंबर पे क्यू। ये राइट साइड था तो हमने जमा लिया इसे, ठीक है। ये फिक्स हो चुका तो हमें इसको लिखने की ज़रूरत है क्या, नहीं। अब आगे क्या लिखा है, K sit third left of N. अब एन पता है, एन के थर्ड लेफ्ट, लेफ्ट इधर आ जाएगा, लेफ्ट किधर आ जाएगा, इस साइड पे आ जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एन के थर्ड लेफ्ट पे किसे लिख देंगे, एन के थर्ड लेफ्ट पे लिख देंगे हम के को। के बैठा है तो एक दो और ये तीन, ठीक है। के बैठ गया एन के थर्ड लेफ्ट पे, ठीक है भैया, यहाँ तक का हो गया हमारा। अब क्या करना है मुझे, अब क्या बोल रहा है, और एम फेसेस इन साइड। अब एम का भी फेस पता चल गया किधर है, इन साइड है। और एम यहाँ पे हम लिख लेते हैं, एम का फेसेस किधर है, एम भी क्या है, इन साइड है और एन का नेबर भी इन साइड है। और क्या बोल रहे हैं, एम इन साइड हो गया, एम का चेहरा इन साइड तरफ है, एम इन साइड की तरफ देख रहा है मतलब सेंटर की तरफ देख रहा है। And both the neighbours of M faces outside, मतलब एम के जो नेबर हैं वो भी क्या देख रहे हैं, आउटसाइड, ठीक है। एन भी आउटसाइड देख रहा है और एम के नेबर भी आउटसाइड देख रहे हैं। इतनी बातें समझ में आई। ये क्वेश्चन हमारा पूरा हो गया। अब हम अपना डायग्राम को कंप्लीट करते हैं, ठीक है। अब एन के और क्यू से कुछ इन्फॉर्मेशन दी है, बिल्कुल मैं देख सकती हूँ। क्यू के थर्ड राइट पे कौन लिखा हुआ है, कौन बैठा हुआ है, के। क्यू ये रहा, क्यू के थर्ड राइट पे मतलब क्यू का फेस किधर हो जाएगा, इस तरफ हो रहा है। क्यू के थर्ड राइट पे मतलब बाहर की तरफ देख रहा है, ठीक है। पहला राइट, दूसरा राइट और तीसरा राइट, ठीक है। क्यू के थर्ड राइट पे कौन बैठा है, के बैठा है, तो क्यू का फेस भी हमें इससे पता चल गया, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। ये वाला क्या हो गया, क्यू के थर्ड राइट पे के बैठा हुआ है, ये क्या हो गया हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ये एन आउटसाइड है, ये पता चल गया, बिल्कुल एन आउटसाइड था, ये पता चल गया। और क्या बोल रहा है, एन के नेबर इन साइड है, तो मैं क्या करूँगी, एन पता है मुझे बाहर से है, तो एन के नेबर का मैं फेस लिख ली मैंने, ठीक है, लिख लिया मैंने एन का फेस, एन का फेस आउटसाइड और एन के नेबर का फेस सेंटर की तरफ मैंने बना लिया, ठीक है। इतना समझ में आ गया, एन के नेबर का सेंटर की तरफ, ठीक है। अब क्या करते हैं, ये एम और एम का नेबर है, हम इसे क्या करते हैं, लिख लेते हैं। ये एम था, ये एम के नेबर थे, ठीक है। इतना इन्फॉर्मेशन हम लिख लेते हैं। अब क्या बोल रहा है, अब इससे कुछ इन्फॉर्मेशन निकल सकती है क्या, बिल्कुल निकल सकती है। एन के और क्यू का नहीं पता, बट इतना पता है कि एम नेबर नहीं है के का, मतलब के यहाँ पे है तो एम यहाँ और यहाँ आएगा नहीं, ठीक है। तो कहाँ बचा, या तो एम इधर आ सकता है, या तो इधर आ सकता है, या तो इधर आ सकता है, ठीक है।
और यहाँ पे एक बात और बोल दिया गया है कि ओ नेबर है एम का, ठीक है, ओ नेबर है एम का। अब इससे क्या समझ में आ जाएगा कि एम कहाँ नहीं हो सकता, एम यहाँ नहीं आएगा, एम यहाँ नहीं आएगा, ठीक है। और कहाँ नहीं आ सकता एम, एम यहाँ भी नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता यहाँ पे? यहाँ पे इसलिए नहीं आएगा क्योंकि एम और ओ साथ में आएंगे, एम ओ का पड़ोसी है, तो एम अगर मैं यहाँ लिख लूँगी तो ओ आजू बाजू आ सकता है क्या? बिल्कुल नहीं, आजू बाजू पे तो एन और क्यू बैठे हैं, तो एम यहाँ पे भी नहीं आएगा, ठीक है, एम यहाँ पे भी नहीं आएगा। अब एम के लिए दो प्लेस बची, एक तो यहाँ पे और दूसरी यहाँ पे, ठीक है, दो प्लेस बची। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों प्लेस पे मैं क्या करती हूँ, लिख लेती हूँ। तो अब मुझे दो डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है। आप एग्जाम में बिल्कुल दो डायग्राम बनाना और ऐसा नहीं सोचना कि देरी होगी। अगर आप एक ही डायग्राम से जाएंगे तो ज़रूर आपको देर हो सकती है, बट अगर हम दोनों डायग्राम से जाएंगे तो हम जल्दी जल्दी इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे लिख लेती हूँ। यहाँ पे कौन था, क्यू था, ये अंदर की तरफ है, ये बाहर की तरफ एन है, एन का पड़ोसी भी अंदर की तरफ है और ये के है, ठीक है। इतना बना हुआ था। अब लिख लेती हूँ मैं एम को, ये यहाँ से दूसरा है, ठीक है, ये एम यहाँ पे आ गया तो एम पड़ोसी है ओ का, यहाँ पे आ गया। एक बार एम यहाँ पे आ जाएगा तो एम पड़ोसी है ओ का, ठीक है। इतनी बातें समझ में, ये भी हो गया हमारा और ये भी हो गया हमारा, ठीक है। अब इन्फॉर्मेशन कौन सी बची, चार इन्फॉर्मेशन बची है, ठीक है। एम इनसाइड देख रहा है, बिल्कुल एम का फेस हम इनसाइड कर लेते हैं, ठीक है। एक मिनट, एम का फेस आ गया इनसाइड, इसमें तो ऑलरेडी एम का फेस इस वाले में दिया हुआ है इनसाइड, ठीक है। और क्या बोल रहा है, ये हो गया एम का फेस इनसाइड। एम के नेबर कहाँ है, आउटसाइड है। एम का नेबर कहाँ है, आउटसाइड। एम का नेबर एक एन तो आउटसाइड आ गया, ओ को भी हम आउटसाइड लिख लेते हैं, ठीक है। एम का नेबर क्यू तो आउटसाइड है, ओ को भी हम आउटसाइड लिख लेते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया, ये हमारा हो चुका है एम का नेबर आउटसाइड, ठीक है। अब दो इन्फॉर्मेशन बची, क्या बची, एल नेबर है पी का, एल और पी एक साथ आएंगे, मतलब एल पी यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है, एल पी यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है भैया। और क्या बोल रहा है, और यहाँ पे एल और पी और ये पी और एल, ठीक है। और क्या बोल रहा है, जे के सेकेंड लेफ्ट पे पी हो, मतलब जे को तो यहीं आना है, जे को यहाँ ही आना है, ठीक है। अब जे के सेकेंड लेफ्ट पे, जे के सेकेंड लेफ्ट पे पी होना चाहिए, ठीक है। तो अब इससे क्या पता चल गया, इससे क्या पता चल गया, जे के बाद इधर पी आएगा, इधर पी आएगा और इधर कौन आ जाएगा, एल, इधर कौन आ जाएगा, एल। एल नेबर है पी का और जे के सेकेंड लेफ्ट पे पी है। अब मैं अगर इस डायग्राम से जाऊं तो जे के सेकेंड लेफ्ट पे पी आ रहा है क्या, बिल्कुल नहीं आ रहा है। क्यों, क्योंकि जे का फेस सेंटर की तरफ है, जे के सेकेंड राइट पे पी आ रहा है, ठीक है। तो ये डायग्राम क्या हो गया मेरा, गलत हो गया। ये डायग्राम क्या हो गया मेरा, गलत हो गया, ठीक है। अब मैं इसको चेक करती हूँ, क्या इसमें जा रहा है जे के सेकंड लेफ्ट पे पी, बिल्कुल जा रहा है। जे के से, जे सेंटर की तरफ है और जे के इधर लेफ्ट पे कौन आ गया, पी, और यहाँ पे कौन आ गया, एल। मतलब क्या पता चला, ये वाला डायग्राम क्या हो गया मेरा, सही हो गया, ठीक है। एल नेबर हो गया पी का, ये गलत आ गया मेरा डायग्राम, और नीचे वाला डायग्राम हमारा क्या हो गया, सही हो गया, ठीक है।
ये समझ में आया? ये क्या हो गया, जे के सेकंड लेफ्ट पे कौन आ गया, पी आ गया, और पी नेबर है किसका, एल का, ठीक है। तो हमें कैसे मिला डायग्राम, हमारा क्या मिला, ठीक है, ये एन है, ये देख रहा है हमारा बाहर की तरफ, ये जे है, ये देख रहा है हमारा सेंटर की तरफ, ये क्यू है, ये देख रहा है हमारा आउटसाइड की तरफ, ये पी है, ये एल है, ये के है, ये ओ है, ये ओ देख रहा है बाहर की तरफ, ठीक है। और क्या है, ये एम है, एम देख रहा है सेंटर की तरफ, ठीक है। ये डायग्राम हमें मिल गया, ये डायग्राम मिला हमें, सब क्या हुए बैठ गए हैं, ठीक है। बट फेस हमें इसमें पता है कि अभी फेस नहीं पता है, ठीक है। क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं बोल रहा है जिससे कि हमें फेस इसका पता चले। हमें किसका पता चल गया, एम नेबर नहीं है के का, बिल्कुल सही आ गया। हम इसको चेक कर लेते हैं, एम नेबर नहीं के का, बिल्कुल नेबर नहीं के का। P sit second left of J, J के सेकेंड लेफ्ट पे पी बैठा है, बिल्कुल बैठा हुआ है, ठीक है। ये भी क्या हो गया, सही आ गया। और क्या बोल रहा है, K sits third right of Q, Q के थर्ड राइट पे के है, बिल्कुल क्यू के थर्ड राइट पे के आ गया है, क्यू का फेस आउटसाइड हो गया इससे, ठीक है। O is neighbour of M, O M का नेबर है, बिल्कुल है। L is neighbour of P, L P का नेबर है, बिल्कुल है। और क्या बोल रहा है, Q sit second right of N, N का फेस बाहर की तरफ है, एन के सेकंड राइट पे क्यू है, बिल्कुल है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, K sit third right left of N, N के तीसरे बाएं तरफ के है, बिल्कुल है। और क्या बोल रहा है, M faces inside, M का फेस सेंटर की तरफ है, बिल्कुल है। और क्या बोल रहा है, both the neighbours of M faces outside, M के नेबर आउटसाइड हैं, ओ और एन बिल्कुल आउटसाइड हैं, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, सही आ रहा है, बिल्कुल एक भी इंफॉर्मेशन गलत नहीं हुई, मतलब हमारा क्या है, ये डायग्राम फिक्स हो चुका है, ठीक है। अब इसमें बोल रहा था फेस के लिए चार तो क्या है इन साइड है और चार क्या है आउटसाइड है। हमें इन साइड वाले कौन कौन मिल गया, जे मिल गया और एम मिल गया, ठीक है। जे और एम इसमें मिल गए और इसमें कौन कौन मिल गए, एन, क्यू और ओ, ठीक है। बाकी के एल पी का हमें फेस नहीं पता, तो ये क्या रहेगा अभी हम कुछ भी नहीं बोल सकते, ठीक है। इतनी बातें आ गई समझ में। ये हमारा हो गया पहला वाला डायग्राम कंप्लीट, ठीक है। ये पहला वाला diagram complete. I hope so कि आप लोग को ये समझ आया होगा, ठीक है। मैं ऐसी उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ये समझ आ गया होगा। तो इसी टाइप का एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे क्वेश्चन, आप हिंदी पे है ये, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं इंग्लिश की तरफ। इंग्लिश पे मैं आप लोग को बोल के बताऊंगी, ठीक है। इंग्लिश पे मैं पूरा हिंदी पे आप लोग को सॉल्व करके दिखाऊंगी, समझा के बताऊंगी, ठीक है। तो इंग्लिश की तरफ चलते हैं। इंग्लिश का ये रहा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा हुआ है, सेवन फ्रेंड्स दिए हुए, तो अब हम क्या करेंगे, सात मेंबर वाला बनाएंगे, ठीक है। ये सात मेंबर वाला हो गया। अब क्या करेंगे, कौन कौन है, P Q R S T U V, ठीक है। सर्कल टेबल में बैठे हुए हैं। In which three of them facing outside. अब मुझे पता चल गया सात मेंबर हैं, तीन किस तरफ देख रहे हैं, बाहर की तरफ, तो चार किधर देखेंगे, सेंटर की तरफ इन साइड पे, ठीक है। ये बात मुझे इस लाइन से पता चल गई। और क्या बोल रहा है आगे, and they are not neighbour of each other, और वो क्या है, एक दूसरे के पड़ोसी नहीं है। कौन पड़ोसी नहीं है, अभी किसकी बात हो रही थी, तीन व्यक्ति की, मतलब आउटसाइड क्या है, नेबर नहीं है आउटसाइड का। इस लाइन से मुझे ये पता चल गया, ठीक है। ये मुझे एक इन्फॉर्मेशन मिली, मैं इसे क्या कर लेती हूँ, नोट कर लेती हूँ, ठीक है। क्या लिख लेती हूँ मैं कि आउटसाइड जो है वो क्या है, नेबर नहीं है किसी आउटसाइड का, ठीक है। और क्या बोल रहा है, R and S are neighbour, ठीक है। अब देखो आर क्या है, पड़ोसी है किसका, एस का। अब आर जब पड़ोसी है एस का, ठीक है, एंड फेसिंग सेम डायरेक्शन। अब आर और एस क्या है, सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं और पड़ोसी है। अब मुझे पता है कि आउटसाइड वाला पड़ोसी नहीं है आउटसाइड का, ठीक है, आउटसाइड वाला पड़ोसी नहीं है आउटसाइड का, तो आर और एस आउटसाइड हो सकते हैं क्या, बिल्कुल नहीं। आर और एस कहाँ हो जाएंगे, सेंटर की तरफ हो जाएंगे, ठीक है। आर और एस कहाँ हो जाएंगे, सेंटर की तरफ। कैसे पता चला, इस लाइन से मुझे ये पता चला कि आर और एस जब नेबर है, मतलब पड़ोसी है, और आउटसाइड तो आउटसाइड का पड़ोसी होगा नहीं, और इन दोनों क्या है सेम डायरेक्शन में, तो दोनों आउटसाइड हो सकते हैं क्या, बिल्कुल नहीं, दोनों क्या होंगे, इनसाइड होंगे, ठीक है। आउटसाइड क्यों नहीं होंगे, क्योंकि ये क्या है, आउटसाइड नेबर नहीं है आउटसाइड का, जबकि आर और एस क्या है, नेबर है और एक ही दिशा में देख रहे हैं, ठीक है। आर और एस क्या है, पड़ोसी हैं और वो भी एक ही दिशा में देख रहे हैं, जबकि आउटसाइड वाला पड़ोसी नहीं है आउटसाइड का, ठीक है। और आर और एस क्या है, पड़ोसी है और सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं, तो दोनों आउटसाइड देख सकते हैं क्या, नहीं, क्योंकि आउटसाइड वाला तो आउटसाइड के साथ बैठेगा नहीं, ठीक है। तो दोनों का फेस किधर आ गया, इनसाइड, ठीक है। अब मुझे आर और एस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पता चल गई इस लाइन से, ठीक है। ये यहाँ पे एक लाइन थी जिससे कि हमारा क्वेश्चन, ठीक है, ट्रैक पे आ सकता है, ठीक है। ये एक लाइन थी जिसको हमने पकड़ना था, इस लाइन को हमें क्या करना था, समझना था, ठीक है। आर और एस आउटसाइड नहीं होंगे, इनसाइड होंगे, यही हमारा इसमें क्या था, मेन लॉजिक था, ठीक है। आर और एस नेबर है और दोनों क्या है, सेम डायरेक्शन पे, मतलब दोनों आउटसाइड नहीं होंगे, दोनों का फेस किधर हो जाएगा, इनसाइड। वो डायरेक्टली are और एस का फेस इनसाइड है ना बोल के हमें एक लाइन दे दिया जिसमें उसने हमको बता दिया कि आर और एस नेबर है और क्या है, फेस सेम डायरेक्शन पे, ठीक है। ये हमें निकालना था उस लाइन से कि आर और एस का फेस किधर होगा, इनसाइड होगा, ठीक है। जब भी आप Sitting Arrangement और पजल सॉल्व करें, बिल्कुल दिमाग को खोल के सॉल्व करें, ठीक है। बहुत ईजी होता है, बहुत आसानी से ही सॉल्व हो जाता है, ठीक है। बस प्रैक्टिस की ज़रूरत रहती है और दिमाग को बिल्कुल खोल के इसको सॉल्व करना पड़ता है। अब क्या बोल रहा है आगे, इतनी बात समझ में। अब क्या बोला, T sit second left of U. T किधर बैठा है, टी क्या है, सेकेंड लेफ्ट पे है किसके, यू के। मैंने लिख लिया भैया टी और यू का। अब क्या बोल रहा है, हु। अब टी हु किसके लिए यूज़ हो गया, हु किसके लिए यूज़ होगा, हु के पहले वाले के लिए, मतलब यू के लिए, ठीक है। यू कहाँ बैठा है, अब यू, यू कहाँ बैठा है, U sit third left of R, ठीक है। यू कहाँ है, थर्ड लेफ्ट है किसके, आर के, ठीक है। इतना पता चल गया। अब क्या बोल रहा है, पी और वी क्या है, नेबर है।
पी नेबर है किसका? वी का, ठीक है। और क्या बोल रहा है? Not facing in the same direction, मतलब पी और वी किधर देख रहे हैं? पी और वी अपोजिट डायरेक्शन पे देख रहे हैं, ठीक है। पी और वी अपोजिट डायरेक्शन पे देख रहे हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा है? Who is not neighbour of, कहाँ गया? Not facing, P and V are neighbours, not facing in the same direction, मतलब अपोजिट डायरेक्शन पे, एक इन साइड होगा तो दूसरा आउटसाइड होगा। At seat, S sit second left of V, ठीक है भैया। एस कहाँ है? सेकेंड लेफ्ट पे है वी के, ठीक है। और क्या बोला? Who is not neighbour of R, V क्या है? नेबर नहीं है किसका? आर का, ठीक है। इतना मुझे पता चल गया, इतनी इन्फॉर्मेशन थी। अब मैं चालू कौन सी इन्फॉर्मेशन से करूँगी? बिल्कुल चालू करूँगी आर वाली इन्फॉर्मेशन से। क्यों? क्योंकि मुझे आर का फेस पता हुआ है। आर किधर देख रहा है? सेंटर की तरफ देख रहा है, ठीक है। आर सेंटर की तरफ देख रहा है, इन साइड की तरफ देख रहा है। अब आर के थर्ड लेफ्ट पे यू लेना है, ये राइट साइड हो गया, ये लेफ्ट साइड हो गया। तो आर के थर्ड लेफ्ट पे एक दो तीन, यहाँ पे कौन आ गया? यू आ गया, ठीक है। आर और यू से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मुझे पता थी तो मैंने इसको क्या किया? सॉल्व कर लिया। अब कहाँ से लूँगी मैं? यू के सेकेंड लेफ्ट पे कौन है? टी है, ठीक है। यू के सेकेंड लेफ्ट पे कौन है? टी है। अब यू का फेस मुझे पता है क्या नहीं, तो अब मुझे दो डायग्राम बनाना पड़ेगा, एक आउटसाइड और एक इनसाइड का यू का, ठीक है। ये मैंने आउटसाइड ले लिया, अब एक मैं बनाऊंगी इनसाइड का, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन हो गई। यू के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया? टी। यू ये रहा, यू के सेकेंड लेफ्ट, ये राइट साइड, ये लेफ्ट साइड। सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया? टी, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आ गई, ये आ गया, ठीक है। अब इस इंफॉर्मेशन को मैं क्या करती हूँ, इधर लिख लेती हूँ। पी और वी अपोजिट डायरेक्शन है, एस जो है वो सेकेंड लेफ्ट है वी की, और वी जो है वो नेबर नहीं है आर का, ठीक है। इतना मैंने लिख लिया। अब यहाँ पे मैं अपना दूसरा डायग्राम ड्रॉ कर लेती हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना दूसरा डायग्राम ड्रॉ कर लेंगे। ये मैंने ले लिया सात मेंबर, ठीक है। ये आर था, आर देख रहा है इनसाइड, are के थर्ड लेफ्ट पे कौन आ गया? यू। अब यू का एक बार फेस मैंने बाहर ले लिया है पहले वाले डायग्राम पे, ठीक है। ये पहला डायग्राम है, ये हमारा दूसरा डायग्राम है, ठीक है। पहले वाले डायग्राम पे यू का फेस आउटसाइड ले लिया, तो अब इसमें क्या करूँगी, इनसाइड ले लूँगी, ठीक है। यू के सेकेंड लेफ्ट पे कौन था? यू के सेकेंड लेफ्ट पे टी आ गया, ठीक है। यू का ये लेफ्ट साइड रहेगा, ये राइट साइड रहेगा। सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया? टी आ गया, हमने लिख लिया, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, हमने क्या किया, इसको लिख लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, अब क्या निकाल सकती हूँ मैं, आर, आर से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन है, बिल्कुल है, आर नेबर है एस का, यहाँ पे दिया हुआ है कि आर नेबर है किसका, एस का। अब आर के इधर तो टी बैठा है, तो इधर कौन आ जाएगा, एस आ जाएगा, ठीक है। और इधर यहाँ पे भी आ सकता है और यहाँ पे भी आ सकता है, ठीक है।
अब क्या बोल रहा है आगे, आर नेबर है एस का, हो गया, बिल्कुल हो गया। आर और एस इन साइड है, एस इन साइड आ गया, ठीक है, एस किधर आ जाएगा, इन साइड आ जाएगा। और इसका दूसरे डायग्राम पे मुझे नहीं है कुछ भी फिक्स, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ये तो समझ में आ गया। अब क्या करना है मुझे, वी एस, देखो एस वाला इन्फॉर्मेशन एक मिल गई मुझे, वी के सेकंड लेफ्ट पे एस है तो वी इधर आएगा नहीं, तो वी किधर आ जाएगा, इधर, ठीक है। इतना समझ में आया। वी के सेकंड लेफ्ट पे तो वी का फेस किधर हो जाएगा, पहले वाले डायग्राम में वी का फेस हो जाएगा अंदर, जब तो वी के सेकंड लेफ्ट पे कौन आ गया, एस आ गया, ठीक है। यहाँ तक का समझ में आया। अब नीचे वाले में मैं कैसे ले सकती हूँ, मैं अगर एस लूँ इस साइड पे, ठीक है, एस यहाँ पे ले रही हूँ तो वी के सेकंड लेफ्ट पे एस आएगा, यहाँ पे वी नहीं आ, वी ये एक रहा, ये सेकंड, यहाँ पे वी नहीं आएगा, वी कहाँ पे आएगा, यहाँ पे। और यहाँ पे बोल दिया है कि वी नेबर नहीं आर का, तो ये बनेगा कि एस यहाँ पे बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे लेने से आर और वी क्या हो जा रहे हैं, नेबर हो जा रहे हैं, तो हम क्या लेंगे, वी को इधर ले लेंगे, सॉरी एस को इधर लेके देखते हैं। अब हम एस को इधर लेके देखते हैं, ठीक है। एस ये रहा, और क्या बोल रहा था, आर और एस नेबर आ गए, आर और एस इन साइड आ गए, ठीक है भैया। अब क्या बोल रहा था, वी के सेकेंड लेफ्ट पे एस है, वी इधर आएगा क्या, नहीं, क्यों, वी और आर नेबर हो जाएंगे, जबकि वी और आर को नेबर नहीं होना है, ठीक है। तो वी आ गया मेरा इधर, ठीक है, वी किधर आ गया, इस साइड पे आ गया। वी के सेकेंड लेफ्ट पे मतलब वी का फेस किधर आ जाएगा, अंदर की तरफ। वी के अंदर पे कौन आ गया, अंदर वी का फेस आ गया अंदर की तरफ, और वी और वी के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया, एस आ गया, ठीक है। यहाँ तक की बातें समझ में आई। इतना डायग्राम हमने बना लिया, आर और एस इन साइड आ चुके हैं, ठीक है, और वी के सेकंड लेफ्ट पे एस भी आ चुका है। वी नेबर नहीं आर का, बिल्कुल वी नेबर नहीं आर का, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, पी नेबर है वी का। अब इस वाले डायग्राम पे आप बताइए, यहाँ पे वी पड़ोसी बन सकता है क्या पी का? बिल्कुल नहीं, क्योंकि एक पड़ोसी वी का यू आ गया, एक पड़ोसी टी आ गया, तो ये डायग्राम क्या हो जाएगा मेरा, गलत हो जाएगा, ठीक है। एक डायग्राम क्या हो गया, कैंसिल हो गया मेरा, ठीक है। तो बचा कौन सा, एक ही डायग्राम बचा है मेरा। अब उसी को हम क्या करेंगे, हमारा फिक्स करके बनाएंगे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। क्या बोल रहा था ये, पी नेबर है वी का, तो पी मैंने यहाँ पे लिख लिया, पी नेबर आ गया वी का, ये भी हट गया, ठीक है। पी और वी क्या है, अपोजिट डायरेक्शन पे है, ठीक है। पी और वी अपोजिट डायरेक्शन पे, तो वी अंदर देख रहा है तो पी किधर देखेगा, बाहर की तरफ, ठीक है। पी किधर देखेगा, बाहर की तरफ, ये भी पता चल गया मुझे। और क्या बोल रहा है, आउटसाइड नेबर नहीं आउटसाइड का, ठीक है। यहाँ पे बचा कौन, पी के बाद क्यू बचा था, ठीक है। तो जम गया, पी जम गया, Q R S T U V, तीन लोग आउटसाइड देख रहे हैं, ठीक है, तीन लोग आउटसाइड देख रहे हैं, तो यहाँ पे फेस जम सकता है, बिल्कुल जम सकता है। कैसे जमेगा, अब जब ये बता चुका है कि पी अंदर बाहर की तरफ देख रहा है, ठीक है, वी अंदर की तरफ देख रहा है, ठीक है, यू बाहर की तरफ देख रहा है, यहाँ पे क्यू बैठा है, यहाँ पे टी बैठा है, यहाँ पे आर बैठा है, आर भी अंदर की तरफ। बाहर वाले कौन से मिल गए, एक पी मिल गया, एक यू मिल गया। अब बाहर वाले का पड़ोसी नहीं, यहाँ पे एस है, ठीक है, एस भी क्या है, अंदर की तरफ है, ठीक है। क्या बोल रहा है, बाहर वाला आउटसाइड वाला नेबर नहीं, आउटसाइड वाले का तो पी, पी के आजू बाजू जगह है नहीं। हमें क्या देखना है, क्यू और टी का हमें फेस पता करना है, ठीक है, क्यू और टी का हमें फेस पता करना है। मैंने देख लिया ये क्या है, बाहर की तरफ देख रहा है, तो बाहर की तरफ क्यू बाहर देखेगा क्या, नहीं, क्योंकि ये आउटसाइड वाला तो नेबर हो जाएगा फिर आउटसाइड का, तो क्यू का फेस बाहर की तरफ आएगा क्या, नहीं, क्यू का फेस कहाँ जाएगा, सेंटर की तरफ। अब जब दो मिल चुके हैं मुझे आउटसाइड वाले यू और पी, तो तीसरा कौन हो जाएगा, टी, ठीक है। क्यू क्यों नहीं हुआ पता चला, बिल्कुल पता चला, क्यों, क्योंकि यू क्या है, क्यू का पड़ोसी हो जाएगा, और हमें क्या चाहिए, आउटसाइड, आउटसाइड का पड़ोसी नहीं चाहिए, ठीक है, इसलिए क्यू नहीं होगा, टी हो जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई। तो ये हमारा क्या हो गया, डायग्राम ड्रॉ हो गया बिल्कुल, ठीक है। ये अंदर आ गया, ये क्या आ गया, बाहर आ गया, ठीक है। ये हमारा डायग्राम ड्रॉ हो गया। आप देख सकते हैं कि एक एक इन्फॉर्मेशन कितनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब भी आप सॉल्व करें इस क्वेश्चन को, इन्फॉर्मेशन को बाजू पे लिख के रखें, बार बार क्वेश्चन पे जाने की कोशिश ना करें, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है। ये एग्जाम में हमेशा पाँच मार्क्स का पूछा जाता है और कभी भी जब भी आएगा तीन से चार क्वेश्चन आएंगे, मतलब पंद्रह से बीस मार्क्स का Sitting Arrangement और Puzzle से ही पूछा जाता है, ठीक है। इसका बहुत सारा पार्ट बनाऊंगी मैं, एक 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 करके हम हर टाइप के क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे। आज हमने क्या देखा, हमारा सर्कल वाला क्वेश्चन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया Sitting Arrangement का, ठीक है। इससे ही रिलेटेड Puzzle और पूछी जाती है, वो भी हम क्या करेंगे, Puzzle में पढ़ेंगे, ठीक है। पहले मैं आपको Sitting Arrangement सॉल्व करना सिखा देती हूँ पूरा, ठीक है। सर्कल वाला हमने क्या देख लिया, इनसाइड देखा एक, एक आउटसाइड देखा और एक इनसाइड और आउटसाइड का मिक्सचर देख लिया। अब हम कल क्या पढ़ेंगे, अब हम कल पढ़ेंगे स्क्वायर वाला, ठीक है। स्क्वायर पे भी इनसाइड आउटसाइड और इनसाइड और आउटसाइड दोनों होता है, ठीक है। तो हम इसको भी तीनों को पढ़ लेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.